Hello everyone, welcome to my channel. I am Sunil Kumar. ये irrigation engineering का सेकंड लेक्चर है और फर्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ चुके हैं। थोड़ा सा रिवाइज कर लीजिए क्या क्या पढ़े हैं। इसका definition, advantage and disadvantage, types of irrigation project, types of irrigation मतलब इरिगेशन के मेथड, कौन कौन सरफेस और सर सब सरफेस, इसके टाइप्स में क्या क्या आते हैं, free flooding, border flooding, check flooding, basin flooding और स्प्रिंकलर इरिगेशन, ड्रिप इरिगेशन। तो स्प्रिंकलर और ड्रिप हम अभी पढ़ेंगे। और जो पिछला लेक्चर न देखें वो देख लीजिए, और कोई भी डाउट हो, कुछ चीज़ें न समझ में आए तो उसको आप कमेंट करिए और घर पे रहिए, पढ़ते रहिए। कम से कम सिलेबस को आप ज़रूर देखिए और पढ़िए ज़रूर, डेली पढ़िए। और जो ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं आपके कॉलेज से, जहाँ जहाँ से भी चल रही हैं, आप उसको पढ़िए और समझिए चीज़ों को, जो भी डाउट हो पूछिए। तो हम देखते हैं आज का क्लास में क्या है कि स्प्रिंकलर इरिगेशन देखेंगे। स्प्रिंकलर इरिगेशन इसमें क्या है, it is the method of irrigation, water is applied to the land form of spray. ये ऐसा मेथड है इरिगेशन करने का कि जिसमें हम वाटर को स्प्रे के माध्यम से प्रोवाइड करते हैं खेत में, लैंड पर। इसका मतलब in this method irrigation water is applied to land in the form of spray. अच्छा, अब देखिए आप कैसे लिखना है, आप अपना अगर नोट्स बना रहे हैं तो कैसे बनाएंगे। स्प्रिंकलर इरिगेशन है यहाँ पे, ये स्प्रिंकलर इरिगेशन है, आप लिखिए स्प्रिंकलर इरिगेशन, इसके आगे लिखिए कीवर्ड्स। तो कीवर्ड्स में क्या लिखना है, बस इतना लिखिए forms of spray, form forms of spray. इसका मतलब कि जो इस स्प्रे के फॉर्म में हम करते हैं, बस इतना लिखना है। और इसे क्या कहते हैं, ओवरहेड इरिगेशन कहते हैं। ऐसी कीवर्ड आप बनाइए जो एग्जाम में आपको हेल्पफुल करेगा, यही एग्जाम में आपको मदद करेगा, नहीं तो आप ऐसे रटने का प्रयास करेंगे तो भूल जाएंगे। तो हमारा हमेशा से फोकस रहा है, हम क्लास में भी यही कहते हैं कि आप कीवर्ड याद रखिए, कीवर्ड ही आप एग्जाम, कीवर्ड से ही आप एग्जाम को अच्छे अच्छा नंबर लाएंगे। और इसमें नेक्स्ट देखिए क्या कहते हैं, it can be it can be used for all crops except rice and juice jute. Rice और जूट को छोड़ के सभी टाइप के क्रॉप में इसका हम यूज करते हैं। और फिर कह रहे हैं this method is mainly used for cultivation of tea, coffee, vegetables. Tea, coffee, vegetables के लिए मेनली हम इसको यूज़ करते हैं स्प्रिंकलर इरिगेशन मेथड को, स्प्रे के माध्यम से। स्प्रे कैसे करते हैं ये देख लीजिए। स्प्रे आप कैसे करेंगे लैंड में, आप स्प्रे कैसे करेंगे लैंड में, आप पाइप को सप्लाई करेंगे अपने खेत में, मेन पाइप जाएगा, सब पाइप जाएगा, मतलब कि ब्रांच पाइप जिसे आप कह सकते हैं। तो मेन पाइप जाएगा और ब्रांच पाइप जाएगा। उस ब्रांच पाइप में क्या करेंगे आप, पाइप थोड़ा सा उठाए रहेंगे, मतलब ऊपर की तरफ निकला रहेगा, उसमें स्प्रे सेट रहेगा, स्प्रे फिट रहेगा, और उस स्प्रे से थोड़े थोड़े उसमें छेद छेद रहेगा, होल्ड रहेगा, जिसकी वजह से वाटर फ्लो करेगा और पानी बाहर निकलेगा। तो उससे क्या होगा, आपका लैंड में पानी पहुंच जाएगा, इससे इरिगेशन हो जाएगा। इसके एडवांटेज देखते हैं। ये क्या है कि इसके करने के लिए किसी तरह का टोपोग्राफी हो, टोपोग्राफी कुछ भी हो सकता है, इरेगुलर हो, अनइवन हो, मतलब उबड़ खाबड़ हो, कोई दिक्कत नहीं, इसका आप यूज कर सकते हैं। वाटर टेबल हाई हो जहाँ, वहाँ भी इसको यूज कर सकते हैं। सीपेज लॉस इज मोर, इसमें सीपेज लॉस ज़्यादा होता है, seepage loss more. When number of labour is, when number of labour to be reduce, ये कह रहे हैं जब आपके पास नंबर ऑफ लेबर कम हो, मतलब काम करने वाले लोग कम हैं, तब इस मेथड को यूज करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि स्प्रिंकलर, ये है स्प्रिंकलर मेथड। इसमें क्या है कि आप जगह जगह पे आप पाइप सेट किए हुए हैं, तो वहाँ पे आपको खड़ा होने का, आपको देखने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक पानी वहाँ से फ्लो और ये इरिगेट करेगा आपके लैंड को। इसके डिसएडवांटेज क्या है, इट इज़ वेरी कॉस्टली, सीधा सीधा कॉस्टली है। ऑपरेट्स मेंटेन जो है ये मेनली, ये मेनली कॉस्टली पड़ जाता है इसको ऑपरेट करना। Evaporation losses is more, evaporation losses is more होता है, ज़्यादा होता है। कैसे होता है, जो सन लाइट आएगा डे के टाइम में, तो इससे इवेपोरेशन वो वाष्पीकरण हो जाएगा उसका, इवेपोरेट, इवेपोरेट हो जाएगा, पानी वहाँ रुका रहेगा तो वो क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा, मतलब कि वो वाष्पीकरण हो जाता है उसका, जैसे हिंदी में कहते हैं वाष्पीकरण होना। फिर क्या है, technical man power is required, ये भी इसका डिसएडवांटेज है। मेन डिसएडवांटेज अगर देखेंगे आप तो ये है कि continuous supply of power is generally required for operate the sprinkler. इसका मतलब ये हुआ कि आपको सप्लाई देना पड़ेगा, पावर देना पड़ेगा, आपको इलेक्ट्रिक देना पड़ेगा रेगुलर, इसमें पंप तभी तो चलेगा, तभी तो पानी वहाँ पहुँच पाएगा। ये मेन इसका डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट हम देखते हैं ड्रिप इरिगेशन। ड्रिप इरिगेशन क्या होता है, it is called also trickle irrigation, इसे ट्रिकल इरिगेशन भी कहते हैं, ट्रिकल इरिगेशन भी इसे कहते हैं। ये ध्यान दीजिए, बस ये कीवर्ड है, इसको आप लिखते जाइए, लिख लेंगे तो जल्दी आपको आसान रहेगा रिवीजन करने में। In this method the latest irrigation of method, it is the latest irrigation of method, इसे कहते हैं लेटेस्ट इरिगेशन ऑफ मेथड। अभी मतलब कि इसको यूज किया जा रहा है, बहुत पहले नहीं होता था। क्या, क्या चीज़ है ये? ये है सीधा इस मेथड में हम क्या करते हैं, वाटर को डायरेक्टली अप्लाई करते हैं रूट जोन में, directly apply to root zone. ये कीवर्ड है, इसको आप लिख लीजिए फिर से, इसमें point number one, point number two, point number three ऐसे करके लिखते जाइए, या तो फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए ड्रिप इरिगेशन का, ये इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जैसे भी आप इसको यूज़ करते रहिए अपने तरीके से।
ये कह रहा है in this method evaporation losses is less, evaporation losses is less, इसका मतलब वाष्पीकरण इसमें कम होता है। क्यों, क्यों कम हो रहा है? अब ऐसे सोचिए, जब ये आप पानी आप डायरेक्ट रूट जोन में दे रहे हैं, जहाँ रूट है, तो पानी आपका लैंड में नहीं है, वेस्ट नहीं हो रहा है, तो वहाँ पे जब लैंड में नहीं है और जहाँ लैंड में खाली पड़ा है वहाँ पानी नहीं जा रहा है, तो जो सनलाइट पड़ेगी तो वहाँ इवेपोरेट ही नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पानी ही नहीं है। तो पानी हम इफेक्टिव यूज करते हैं, जहाँ हमको ज़रूरत है वहीं पानी यूज कर रहे हैं। इस मेथड ड्रिप IRRIGATION मतलब रूट रूट जोन में जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसलिए इसमें इवेपोरेशन कम होता है। नेक्स्ट कर रहे हैं centrifugal pump is best suited for this method. Centrifugal pump it is the suitable for row crop and orchard like tomato, grapes, melon, fruit, इन सब के लिए मेनली इफेक्टिव रहता है, सही रहता है ये method. Water required is very less इन सब में। Land levelling is not required, land levelling required की जरूरत नहीं, ऐसा नहीं कि आपको एक लेवल में करना है उसमें मेहनत करना है दिन भर, ऐसा नहीं है। कैसे भी लैंड हो, आप ड्रिप IRRIGATION कर रहे हैं, इसका मतलब कि आप रूट जोन में प्रोवाइड कर रहे हैं पानी को, तो कोई दिक्कत नहीं, कैसे भी लैंड हो। नेक्स्ट देखते हैं इसका डिसएडवांटेज। अब इसकी, इसमें भी चाहिए आपको स्किल पर्सन होना चाहिए, मतलब किसी को जानकारी नहीं वो नहीं कर सकता है, जानकारी हो पता चला आपको पता ही नहीं कैसे उसमें ड्रिप करना है, आप पौधों को ख़राब कर दें, तो इसलिए इसमें स्किल पर्सन चाहिए। Required regular flushing and supervision, supervision की बहुत ज़रूरत है इसमें। ये प्लास्टिक ड्रिप लाइन्स सब मेंस में भी अफेक्टेड, जो इसमें ड्रिप लाइन्स बने हुए हैं प्लास्टिक पाइप्स की, वो अफेक्ट हो सकते हैं बाई स्मॉल एनिमल से। इट इज़ मोर एक्सपेंसिव, फिर वही बात आ गई, इट इज़ मोर एक्सपेंसिव, ये भी महँगा है, डिसएडवांटेज है। अब एक और नोट है इसमें, ये कह रहे हैं sprinkler, sprinkler and drip irrigation is falls under a category known as pressurise irrigation, known as pressurise irrigation. Drip irrigation और स्प्रिंकलर IRRIGATION को प्रेशराइज IRRIGATION भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन बनता है आपका, write a short note on right night irrigation. Night irrigation पे एक शॉर्ट नोट लिखिए, इसको आप लोग ध्यान से सुन-, सुनिए और इसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Night irrigation क्या होता है देखिए, अच्छे से समझिए, पहले हिंदी में समझिए। Night irrigation का मतलब ये है कि जब आप वाटर को खेत में प्रोवाइड कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं, क्रॉप को बढ़ने के लिए। आप ये भी सो-, आपको ध्यान हमेशा ये रहता है कि जितना हम पानी फ्लो कराएं वो इफेक्टिव यूज हो जाए, वेस्ट ना हो, हमारा दूसरे के खेत में ना जाए, दूसरे के लैंड में ना जाए, कहीं हमारा वेस्ट पानी ना हो, ठीक है। तो आप मैक्सिमम प्रेफरेंस देते हैं कि हम रात में, रात तो रात में करने से ये फ़ायदा होगा कि जो इवेपोरेशन हो जाएगा वाटर का वो नहीं हो पाएगा। कैसे नहीं होगा, जो सनलाइट पड़ेगी वो, वो रात में रहेगी नहीं सनलाइट, तो इससे आपका इवेपोरेशन नहीं होगा, तो वाटर आपका सेफ रहेगा। जितना आप वाटर प्रोवाइड कर रहे हैं खेत में उतना वाटर आपके खेत में पहुंचेगा, रास्ते में या फिर वहाँ पहुँचने के बाद लैंड में इवेपोरेट नहीं होगा, मतलब वाष्पीकरण नहीं होगा उसका।
तो इसमें ये लिख रहे हैं night irrigation generally refers to practice of irrigation during the night time. मतलब कि ये ऐसा IRRIGATION है जिसको हम नाइट टाइम में वाटरिंग करते हैं। To allow water soak into the ground while evaporation rate is low. मतलब वहाँ पे इवेपोरेशन रेट जब लो हो, रात में लो होता है, इसलिए हम प्रोवाइड करते हैं जो हम वाटर दें वो हमारा वाटर इफेक्टिवली यूज हो जाए, वेस्टेज ना हो। ठीक है, इसको दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं, it is basically a water saving technique. आप लोग ध्यान से सुनिए, क्या ये वाटर सेविंग टेक्निक है। While watering crop in the day a large amount of water is lost. दिन के टाइम में लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर आपको लॉस्ट हो जाता है due to evaporation, specially in the summer time. गर्मी के समय में भी क्या होता है, ये लॉस हो जाता है आपका वाटर। इसलिए हम इस टेक्निक को यूज करते हैं कि हमारा वेस्टेज ऑफ वाटर कम हो। क्या कम हो? वेस्टेज ऑफ वाटर। इसलिए हम क्या करते हैं, Night Irrigation करते हैं। कीवर्ड इसमें आपको समझ आया क्या क्या है? कीवर्ड इसमें ये है कि हम इवेपोरेशन को कम करते हैं, इवेपोरेशन रेट स्लो करते हैं और वाटर वेस्ट कम करते हैं। ठीक है, ये चीज़ इसमें कीवर्ड है, आप इसको लिख लीजिए। ये चीज़ें अगर आप लिखे रहेंगे तो आप एग्जाम में अच्छा कर पाएंगे। नेक्स्ट है, it is required smaller stream flow as well as as smaller, it is required smaller stream flow and well shape field. ये है, मतलब कहने का मतलब ये है कि जो छोटे एरिया हैं, छोटे जगह हैं, उसमें ज़्यादा इसकी रिक्वायरमेंट करते हैं। Labour cost is more, labour cost is more इसमें भी है। Evaporation loss is less, evaporation इसमें लेस होगा, आपको बताया अभी हम कैसे होगा वो भी आप सुने कि सनलाइट नहीं पड़ेगी इसलिए आपका वाटर इवेपोरेट नहीं होगा, वाष्पीकरण नहीं होगा। नेक्स्ट है productivity of water. Productivity of water at night slightly raise, मतलब ज़्यादा आता है प्रोडक्टिविटी ऑफ वाटर। वही बोल रहे हैं ना, मीन्स जो अभी लेक्चर हुआ, जो अभी इसका डिफिनेशन हुआ है उसी में पूरा पॉइंट है। इसको यहाँ पे हम अलग अलग पॉइंट देख रहे हैं। By lowering evaporation loss, by lowering evaporation loss, but this gain is negligible compared with losses from bricks in channels, insufficient water application, waste water flowing into drain. Next topic है, सेवन टॉपिक है। अब ये डिपेंड करता है कितने नंबर क्वेश्चन आ रहा है। पाँच नंबर क्वेश्चन आ रहा है तो आप पाँच टॉपिक लिख दीजिए। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत लिख दीजिए, बहुत लिखने से नंबर नहीं मिलता है, इफेक्टिव लिखने से नंबर मिलता है। आप एग्जाम में जो पूछा जाए, जितने नंबर पूछा जाए उतना ही लिखिए, सफिशियंट लिखिए बस। मैक्सिमम लिखने से, ज़्यादा लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। कॉपी नहीं भरना चाहिए, आपको जो आ रहा है उतना ही लिखिए, जो सही हो वो लिखिए। नेक्स्ट क्या है, night irrigation increase the cost of inconvenience of small farmer. Small farmer मतलब कि जैसे जिनके पास कम खेत है, अब उनको क्या है कि थोड़ा सा ही ज़मीन को इरिगेट करना है, उनको रात में जगना है, रात में उसको सुपरविजन करना है, देखना है। इसलिए क्या होता है कि अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हैं तो आप लेबर को हायर करेंगे, लेबर को हायर करेंगे तो उसको क्या क्या देना पड़ेगा, इनकम देना पड़ेगा, इसलिए थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है।
नेक्स्ट देखिए, flooding and water, flooding and water logging. अब इसमें क्या होता है कि आप लगा के भूल गए, सो गए रात में, वाटर जा रहा है, वाटर जा रहा है, तो वो क्या होगा, फ्लड के रूप में हो जाएगा, कहीं और पानी चला गया तो वो फ्लड को, फ्लड के रूप में कहीं और बाहर चला जाएगा, वाटर लॉगिंग हो जाएगा, कहीं इकट्ठा हो जाएगा। तो can result from uncontrolled water flow at night. रात में क्या हो जाता है, uncontrolled water flow at night. तो कभी कभी आप लोग सुबह में उठते हैं, भोर में जब उठते हैं, जाते हैं खेत में, देखते हैं कि अरे यार पानी तो हम अपने खेत में लगाए थे, उनके भी खेत में हो गया है। तो ये प्रॉब्लम आती है रात में इरिगेशन करने से। बस यही है। इसके बाद कुछ क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे क्या, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे gravitational water, capillary water, hygroscopic water, ये सब देखेंगे, ठीक है। अब अगर आपको ये लेक्चर समझ में आए, सही है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आ रहा है तो आप इसको कमेंट में पूछिए, ठीक है, एकदम बेझिझक पूछिए, उसको हम क्लियर करने का प्रयास करेंगे। और इसको लाइक करिए, अच्छा लगे वीडियो तो शेयर करिए। अगर कुछ आपको लगे कि हाँ कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। पढ़ाई ज़रूर करना है, घर में रह के, घर में रहिए, पढ़ते रहें। Okay, thank you.